थर्टी मिनट्स जीएस में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज चर्चा करेंगे environment ecology के बारे में। देखिए, आजकल क्या है, कहने को तो वो ज्योग्राफी का ही पोर्शन है, लेकिन आजकल जो सबसे ज़्यादा फोकस रहता है एग्जाम्स में वो रहता है environment ecology का। हिस्ट्री पूछेंगे तो हिस्ट्री में किसका रहता है, आर्ट एंड कल्चर का। मान लीजिए दस क्वेश्चन आए तो दस क्वेश्चन में आपको ज्योग्राफी के दस क्वेश्चन आए तो दस में आपको तीन ज्योग्राफी जो होती है ना, अपनी इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी, उससे होंगे। उसके बाद उसमें भी स्पेसिफिक अगर environment ecology कर देंगे तो सात क्वेश्चन वहाँ से मिलते हैं। तो हम शुरू करेंगे environment ecology, पंद्रह दिन में ख़त्म करने का प्रयास करेंगे। और हाँ, अब पढ़ाएंगे। अभी तक आपको सिर्फ कंटेंट दिया था, बोल दिया कि ये आ रहा है, इसमें ये कहते हैं वो कहते हैं। अब पढ़ाएंगे, पढ़ाएंगे का मतलब समझाया जाएगा आपको कि कैसे क्या होता है, क्या निकेत यानी कि नीच होता है उसका, और क्या किसमें रहते हैं, अभ्यारण्य हैं तो किसे कहते हैं, उनमें अंतर क्या है। और इसमें वैरायटी ऑफ क्वेश्चन फिक्स्ड हैं, क्या पूछा जाएगा। विलुप्त प्राय प्राणी, आईयूसीएन की रेड डेटा लिस्ट कि उसमें कौन से नंबर पर है, फोर्थ पे अनुसूची किसमें शामिल है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, जल जितने पर्यावरण के अधिनियम हैं वो, विभिन्न प्रकार की कॉप यानी कि बैठकें पर्यावरण से संबंधित, ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन लेयर संरक्षण, यूनेस्को ने किस किस वन्य जीव अभ्यारण्य को दर्जा दिया है, है ना, टाइगर रिजर्व क्या होते हैं, वन वन्य जीवों को बचाने के लिए कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, और विभिन्न विभिन्न संस्थान फिर पूछा जाएगा कि ये संस्थान कैसे हैं, मतलब इनमें जो मीटिंग होती है वो सरकारी रहते हैं या फिर एनजीओज के द्वारा चलाए जाते हैं, या फिर उनकी स्थापना के बारे में पूछा जाएगा, या फिर उनके मेंबर के बारे में पूछा जाएगा, या फिर उनके हेडक्वार्टर के बारे में पूछा जाएगा। इसके अलावा कोई वन्यजीव अभ्यारण्य है तो वो किस नदी के किनारे स्थित है, उसके आसपास कौन सी जनजातियां पाई जाती हैं, या फिर उसमें कौन से विशेष प्राणी के संरक्षण के लिए बनाया गया है, इसके अलावा और कौन-कौन सी समस्याएं आ रही हैं, यही सब मुख्य रूप से पूछा जाता है एग्जाम में। और फिर वही जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, बायोस्फीयर रिजर्व, ये सब में अंतर क्या है ये भी पूछ लेते हैं कि कहाँ पर किस तरह की गतिविधियाँ अलाउड हैं, बफर जोन क्या है, ये सब आपसे पूछा जाता है। बस आसान है, आसान है तो थोड़ा सा याद करना है और बहुत आसानी से आपको इसमें मार्क्स मिल जाते हैं। ठीक है, environment ecology अगर आपका अच्छा हो गया तो फ्री के मार्क्स हैं। बाकी चीज़ों में हिस्ट्री वगैरह में आपको बहुत मेहनत करनी, इसमें इतनी मेहनत करने की ज़रूरत भी नहीं है। और हाँ, मल्टीपर्पज़ पढ़ाया जाएगा, मल्टीपर्पज़ इन द सेंस कि आप किसी भी एग्ज़ाम में, मैं कह रहा हूँ किसी भी, छोटा एग्ज़ाम हो या बड़ा एग्ज़ाम, एक बार environment ecology पढ़िए, चाहे आप उसमें टीजीटी, सॉरी टीजीटी नहीं, चाहे आप टीईटी दीजिए, चाहे आप पीईटी दीजिए, चाहे आप यूपी ट्रिपल एस सी का कोई भी एग्ज़ाम दीजिए, पीसीएस दीजिए, कोई भी एग्ज़ाम एसएससी सीजीएल ले लीजिए, कोई भी एग्ज़ाम आप अगर देंगे, हाँ टीचिंग वाले जितने भी हैं वो उसमें भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो कोई भी एग्ज़ाम का आपको पढ़ना है, अलग अलग नहीं पढ़ाएंगे कि इसमें देखो, इसमें पूरा बेसिक से लेके ऊपर तक के लेवल के इसमें कवर कर देंगे और पंद्रह दिन में ख़त्म करने का प्रयास करेंगे थ्योरी। उसके बाद प्रैक्टिस क्वेश्चन तो हमेशा चलते रहेंगे, उसमें कोई दिक्कत होगी नहीं। तो जो लोग जुड़ना चाहते हैं, कोई फीस नहीं है, कुछ भी नहीं है, जो लोग जुड़ना चाहते हैं चैनल से जुड़ जाइए। अपने थोड़ा सा ये कर लीजिए कि और लोगों से सपोर्ट, मतलब कहिए कि इस चैनल से जुड़िए अगर आपको पसंद आता है। कोई चीज़ अगर नापसंद है, कोई तरीका पसंद नहीं है, आवाज़ क्लियर नहीं है, हो सकता है मैं कुछ बोलता हूँ आपको समझ ना आता हो कि आधे शब्द तो आप खा जाते हो, ऐसे भी कोई दिक्कत हो, कोई भी तरह की दिक्कत हो, कंटेंट दिख नहीं रहा हो साफ, नोट्स चाहिए होंगे, सब कुछ, तो वो आप हमको कमेंट सेक्शन में बताइए कि ऐसी ऐसी दिक्कत है। जल्दी पढ़ाते हो तो बताइए, धीमे बोलते हो तो बताइए। धीमे बोलते का तो ऑप्शन है टू टाइम्स कर लीजिए, वन पॉइंट फाइव कर लीजिए। जल्दी का स्लो में भी उतना मज़ा नहीं आता, तो अगर जल्दी पढ़ाते हैं वो भी बताइए। क्वेश्चन कवर करते हुए चलें या केवल थ्योरी, ये भी जैसा आपको सजेशन देना है दे सकते हैं, जो आप बताएंगे उस हिसाब से किया जाएगा, लेकिन थोड़ा सा हिसाब अपना ऐसा रखेंगे कि एग्जाम में उससे क्वेश्चन आने चाहिए। और अभी पैट का तो देख ही लिया होगा, पैटर्न बदल रहे हैं बहुत तेज़ी से, भीड़ बढ़ रही है। अब उनको भी चाहिए, जब क्वालिटी मिल रही तो क्वालिटी ढूंढेंगे, तो क्वालिटी कहाँ से ढूंढेंगे, इस तरह के क्वेश्चन की बेसिक है लेकिन इनको पता होना चाहिए, तो पहले ये कवर करेंगे, इसके बाद साइंस टेक कवर कर लेंगे, ठीक है, और फिर ज्योग्राफी, ऐसे करके पंद्रह पंद्रह दिन में सब्जेक्ट है ना छः, आराम से तीन महीने में सारे उड़ा देंगे जीएस के। और बाकी क्लासेस प्रॉपर चल रही हैं, किसी और सब्जेक्ट के टीचर की ज़रूरत होगी तो वो भी हम चालू कर देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।